हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और आज क्लास ट्वेल्थ के हम स्टूडेंट्स के लिए अगला चैप्टर जो हमारा सेकंड है, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। इस चैप्टर पर भी जितने भी MOSTIMPORTANT क्वेश्चन हैं आज की वीडियो में आप वो सब जान सकते हैं। जितने भी MOSTIMPORTANT क्वेश्चन हैं, चाहे वो अति लघु हो या लघु हो या विस्तृत हो, सभी तरीके के क्वेश्चन आपको आज बताने वाले हैं। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको बता देते हैं कि जितने भी MOSTIMPORTANT क्वेश्चन हैं उनको आने वाले टाइम में आपको सभी चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएँगे। इससे पिछले क्लास में हम आपको फर्स्ट चैप्टर की बनाकर दे चुके हैं वीडियो, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप देखकर देख सकते हैं वीडियो को। और आज का जो क्लास है वो चैप्टर टू है, यानी कि दूसरा चैप्टर है आपका। अब यहाँ पर देखिए, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। यहाँ पर देखिए सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, यानी कि जो वेरी शॉर्ट आते हैं। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है कि वैद्युत द्विध्रुव के कारण, कारण उसकी अक्षीय एवं निरक्षीय स्थिति में वैद्युत विभव का व्यंजक लिखनी है। यानी कि आपको डायरेक्ट जो, जो लास्ट में डेरिवेशन में प्रूवमेंट आता है आपको यहाँ पर डायरेक्ट लिखना है, पूरा प्रूवमेंट नहीं करना है, क्योंकि ये केवल एक नंबर में क्वेश्चन आया है, इसलिए आप केवल इसका जो प्रूवमेंट है केवल वही लिख देंगे। फिर यानी कि अति लघु का क्वेश्चन है। फिर उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, मुक्त इलेक्ट्रॉन उच्च विभव की क्षेत्र की ओर गमन करते हैं अथवा निम्न क्षेत्र की ओर, यानी आपको बताना है जो इलेक्ट्रॉन है वो उच्च विभव की ओर गति करते हैं या निम्न विभव के क्षेत्र की ओर, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आपको यहाँ पर देखिए जितने भी हम आपको क्वेश्चन बताएँगे, अगर आपको वहाँ इस क्वेश्चन में कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप हमसे कमेंट, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा और आप जो भी टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए कहेंगे उसके लिए आपके लिए अलग से वीडियो बना दी जाएगी। अब अगला देखिए आपको तीसरा क्वेश्चन दे रखा है, विभव प्र-, प्रवणता की आपको परिभाषा लिखनी है। फिर उसके बाद आपको इसमें संबंध लिखना है विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में। तो बता देते हैं विभव प्रवणता जो होती है वो माइनस की वैद्युत क्षेत्र की, सॉरी, जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो माइनस की विभव प्रवणता के बराबर होती है। उसके बाद आपको समविभव पृष्ठ क्या होता है ये आपको लिखना है। फिर आ, सिक्स क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि वैद्युत बल रेखाएँ समविभव सतह के लंबवत होती हैं, ये आपको सिद्ध करनी है बात। उसके बाद नंबर आठ जो क्वेश्चन है ये आपको न्यूमेरिकल दे रखा है, क्या है पढ़कर बता देते हैं। दो बिंदुओं ए और बी पर वैद्युत विभव क्रमशः प्लस वी और माइनस वी दे रखा है। यदि उनके बीच दूरी आर दे रखी है होती है तो ए और बी के बीच आपको औसत वैद्युत क्षेत्र निकालना है। फिर उसके बाद देखिए नौ क्वेश्चन है आपको कि किसी माध्यम में परावैद्युतांक से क्या तात्पर्य है, ये आपको लिखना पड़ेगा। संधारित्र के क्या उपयोग होते हैं ये भी आपको लिखना होगा। फिर ग्यारह नंबर है किसी संधारित्र की धारिता की परिभाषा और मात्रक, यानी कि आपको डेफिनेशन और मात्रक लिखना होगा। फिर आपका जो तेरह नंबर क्वेश्चन है इसमें आपको दिया गया है कि एक सी धारिता वाले संधारित्र की संचित स्थितिज ऊर्जा यू दे रखी है। इस संधारित्र की प्लेटों पर आवेश क्यू का मान सी तथा यू के पदों में आपको आंसर जो इसका डेरिवेशन है वो निकालना है। आपने ये डेरिवेशन एक पढ़ा होगा स्थितिज ऊर्जा वाला, उसमें आता है यू बराबर हाफ़ सी वी स्क्वायर. फिर यहाँ पर हम वी सी का मान रख देते हैं तो उसी में नीचे ये भी आपका आता है यू बराबर half Q square upon C, ये भी आपका आता है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, यू के पदों में निकालना है ना, तो यू के पदों में निकालने के लिए आपका हो जाएगा यू बराबर, सॉरी यहाँ पर आपका हो जाएगा क्यू बराबर under root two C U, ये आपका हो जाएगा, यानी कि यू के पदों में निकालने के लिए कहा था तो निकाल दिया। इस तरीके से आप निकालेंगे। फिर उसके बाद देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन आपको दे रखा है, एक नियत विभवांतर के लिए कौन सा संधारित्र अधिक आवेश संग्रहित करेगा। तो यहाँ पर दो आपको पॉइंट दे रखे हैं, पहला तो है परावैद्युत माध्यम से भरा संधारित्र और दूसरा दे रखा है वायु संधारित्र। नहीं समझ में आ रहा है, लिखा है वायु संधारित्र, बताना है कौन सा अधिक आवेश संग्रहित करेगा। उसके बाद आपको अभिप्राय यानी कि परावैद्युता, परा, परावैद्युत सामर्थ्य से आप क्या अभिप्राय है इसके बारे में आपको लिखना है। सोलह नंबर क्वेश्चन में आपको भंजक विभवांतर के बारे में लिखना है। सत्रह में आपको ऊर्जा घनत्व क्या होता है इसके बारे में आपको बताना है। अट्ठारह क्वेश्चन नंबर में आपको बताना है सी धारिता के आवेश संधारित्र की प्लेटों का मध्य के बराबर दो परावैद्युत अंक की परावैद्युत प्लेट रखी है, यदि प्लेट रखने के बाद आवेश तथा विभव का मान आपको बताना है, यानी कि कुल मिलाकर ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल टाइप का ही दे रखा है। फिर उसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन में आपको ये भी न्यूमेरिकल है, ए और बी आपकी दूरी दे रखी है बीस सेंटीमीटर, विभव दे रखा है चालीस वोल्ट और कुलाम यानी कि यहाँ पर आवेश दे रखा है पाँच कुलाम और आपको बताना है कार्य बताना है और साथ में इस प्रश्न की प्रकृति भी बताने की, और यहाँ पर आपको यानी कि डब्लू और प्रकृति दोनों को आपको बताना है, ये भी न्यूमेरिकल ही है। फिर उसके बाद बीस नंबर आपको दे रखा है क्वेश्चन में कि दस माई पिको फैरेड, तो यहाँ पर यानी कि ये सी का मान दे रखा है, या किसका दे रखा है सी यानी कि धारिता, क्योंकि धारिता को हम फैरेड में लिखते हैं, धारिता का मात्रक क्या होता है फैरेड होता है, यानी कि आपको सी का मान ये दे रखा है। पचास वोल्ट बैटरी से जुड़ा यानी कि आपको वी का मान दे रखा है। उसके बाद संधारित्र में स्थिति इस कितनी स्थिर ऊर्जा यानी कि यू का मान आपको निकालना है, फॉर्मूला आपका लग जाएगा यू बराबर हाफ सी वी स्क्वायर, इससे आपका आंसर निकल आएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में भी आपको न्यूमेरिकल ही है, ये देखिए लिखा है एक दस माइक्रोफैरेड के संधारित्र का विभवांतर सौ वोल्ट से दो सौ वोल्ट कर देने पर उसकी ऊर्जा में ऊर्जा की गणना करनी है। सेम ऊपर जैसे सवाल है, फॉर्मूला सेम लगेगा। उसके बाद देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न में आपको पहला दे रखा है एक वोल्ट ऊर्जा से क्या अभिप्राय है, इसका मान जूल में आपको निकालना होगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपका दे रखा है वैद्युत द्विध्रुव पी के द्विध्रुव की अक्ष से केंद्र से आर दूरी पर वैद्युत विभव का व्यंजक, यानी कि आपको ये डेरिवेशन दे रखा है। फिर उसके बाद इस वैद्युत को इस वैद्युत को 90 डिग्री घुमा देने पर उसी बिंदु पर वैद्युत विभव क्या होगा, ये आपको निकालना पड़ेगा।
उस, उसके ऊपर तो आपको पहले बात व्यंजक ही पहले प्रूव करना पड़ेगा, उसके बाद ये बात आपको क्लियर करनी होगी। फिर देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता किन किन बातों पर निर्भर करती है? तो फॉर्मूला होता है सी बराबर ए के एप्सिलॉन नॉट अपॉन में डी ए होता है, यानी कि ए क्या है यहाँ पर क्षेत्रफल के समानुपाती, के क्या है परावैद्युतांक माध्यम होता है इसलिए इसके समानुपाती, एप्सिलॉन नॉट यहाँ पर नियतांक है और डी क्या है दूरी है। तो यहाँ पर क्या आप कह सकते हैं कि क्षेत्रफल को आप बढ़ाएँगे, परावैद्युतांक पदार्थ रखेंगे और डी जो है यानी दूरी को घट कम करेंगे, तब यहाँ पर इन इन बातों पर यहाँ पर निर्भर करती है किसकी, संधारित्र की धारिता। फिर उसके बाद देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है, संधारित्र की प्लेटों के बीच परावैद्युत पदार्थ भरने से उसकी धारिता क्यों बढ़ जाती है? ये भी आपको बता चुके हैं जो भी हमने आपको ऊपर बताया। फिर उसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन आपको ये न्यूमेरिकल दे रखा है, एक प्रोटॉन और एक अल्फा कण समान विभवांतर से त्वरित किया जाता है। यदि आप वेग यहाँ पर वीपी दे रखा है और एक का वेग दे रखा है वी अल्फा, यानी कि प्रोटॉन का वेग दे रखा है और एक अल्फा कण का आपको वेग दे रखा है। आपको निकालना क्या है, वीपी और वी अल्फा में संबंध निकालना है। उसके बाद देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन भी न्यूमेरिकल है आपका, यहाँ पर दे रखा है आपको दूरी दे रखी है दो सेंटीमीटर और ये एम का मान आपको दे रखा है और यहाँ पर क्यू का मान आपको दे रखा है। निकालना क्या है आपको, दोनों प्लेटों के बीच विभवांतर निकालना है। तो हमने आपको इससे पिछले क्लास में कूलाम का नियम वाला जब चैप्टर पढ़ा रहे थे उसमें आपको फॉर्मूला बताया था एफ बराबर होता है एम जी और एफ बराबर होता है ई क्यू। आप दोनों को जब बराबर कर देंगे तो आपका आ जाएगा एम जी बराबर में ई क्यू। फिर आप ई की जगह आप क्या रख देंगे, वी अपॉन में डी, यहाँ से आपका वी का मान निकल आएगा, यानी आपका विभवांतर निकल आएगा। उसके बाद देखिए सातवां दे रखा है, एक गोलाकार चालक की त्रिज्या यानी कि आर का मान आपको दे रखा है, इसकी धारिता तथा इस, उस आवेश की गणना कीजिए, यानी कि सी और क्यू दोनों ही आपको निकालने हैं। और कहा जा रहा है कि जिससे इसका विभव 1000 वोल्ट हो जाए, यानी वी का मान आपको दे रखा है। उसके बाद दो नियत विभव तथा विभव तक आवेश समान गोलों की को वायु में आर दूरी पर रखने पर उनके बीच एफ बल लगता है। उक्त गोलों के बीच लगने वाले बल की गणना यदि उन्हें के परावैद्युतांक से दूरी पर रख दिया जाए। इसमें भी आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आप इसका भी आंसर कर सकते हैं। उसके बाद नौ दे रखा है, क्या आप एक फैरड एक फैरड धारिता वाले समांतर प्लेट संधारित्र को एक अलमारी में रख सकते हैं? तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पष्ट करना होगा इस बात को कि क्या रखा जा सकता है या नहीं रखा जा सकता है। फिर दस क्वेश्चन आपको दे रखा है, स्थैतिक वैद्युत ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा तथा क्यों जब एक आवेशित समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच एक परावैद्युतांक के वाला स्लैब डाल डाला जाता है जब संधारित्र को बैटरी से अलग कर दिया जाता है। यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा लिखना होगा। फिर ग्यारह नंबर क्वेश्चन में ये आपको न्यूमेरिकल दे रखा है, ऊर्जा गतिज ऊर्जा दे रखी है यानी कि के का मान दे रखा है। सोने के नाभिक यानी जेड बराबर सेवेंटी नाइन से प्रति प्रतिक्षेप प्रकीर्णन करता है, अल्फा कण की नाभिक से निकटतम दूरी क्या होगी और इसका मान आपको दे रखा है। फिर उसके बाद आपको बारह क्वेश्चन देखिए, बारह में दे रखा है वैद्युत विभव की परिभाषा और बीमा, यानी कि आपको पूरा डिटेल करना होगा वैद्युत विभव को। परिभाषा आप लिख दीजिए, बीमा लिख दीजिए, प्लस मात्रक भी लिख दीजिए। उसके बाद देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन में आपको बताना है इन सब पे जो फॉर्मूले होते हैं वो आपको निष्कर्ष निकालना है। पी वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण वाले वैद्युत द्विध्रुव को एक समरूप वैद्युत क्षेत्र ई में रखा जाए तो ये जो आपको पॉइंट दे रखे हैं इन सब चीज़ों को आपको ज्ञात करना होगा। फिर आपको दे रखा है चौदह नंबर क्वेश्चन, ऊर्जा हानि का सूत्र निगमन कीजिए, नहीं ये तो आपका डेरिवेशन है। फिर उसके बाद आपको ये न्यूमेरिकल दे रखा है। फिर उसके बाद दे रखा है सिद्ध कीजिए कि संधारित्र की ऊर्जा हाफ, ये लिखा है half epsilon naught E square, ये आपको प्रूफ करना होगा। इसका प्रूवमेंट भी हम आपको पहले करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल में जो mostimportant Physics की अलग से प्लेलिस्ट बनाई गई है उसमें आपको ये मिल जाएगा। उसके बाद देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, ये आपका न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल साफ साफ आपको समझ में आ रहा होगा। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए अट्ठारह नंबर भी आपका यहाँ पर दे रखा है। अठारह नंबर में भी आपको बताना है इन तीनों चीज़ों के बारे में। और फिर यहाँ पर दे रखा है उन्नीस नंबर, ये भी आपका न्यूमेरिकल है। फिर बीस नंबर भी आपका न्यूमेरिकल दे रखा है। आप अच्छे से इसको पढ़ेंगे तो आप इन सवालों को लगा सकते हैं अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा हुआ है। इक्कीस नंबर भी आपका न्यूमेरिकल है और बाईस भी न्यूमेरिकल है। अगर आप कहेंगे, अगर नहीं समझ में न्यूमेरिकल आपको आते हैं तो अगर आप कहेंगे क्वेश्चन नंबर आप हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, हम आपको उसकी अलग से वीडियो बनाकर दे देंगे। फिर अब देखिए लॉन्ग क्वेश्चन आ गए हैं, लॉन्ग में आपको निकालना है। ये तो पहला डेरिवेशन दे रखा है, बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र वैद्युत विभव के लिए व्यंजक आपको निकालना होगा। आता है वी बराबर one upon four pi epsilon zero Q upon R, ये आपका निकल के आता है। फिर उसके बाद देखिए दूसरे नंबर पे दे रखा है कि अक्षीय स्थिति में, यहाँ पर देख रखा है अक्षीय स्थिति में वैद्युत विभव निकालना है। फिर उसके बाद थर्ड क्वेश्चन में आपको निरक्षीय स्थिति में निकालना है, ये तो आपका शून्य ही हो जाता है। फिर उसके बाद दे रखा है चौथा समविभव पृष्ठ बताना है क्या होता है, इसकी विशेषताएं बतानी है आपको। और फिर यहाँ पर आपको ये कुछ क्वेश्चन दे रखा है, इसको अभी आपको सॉल्व करना है, बताना है कि केंद्र पर विभव कितना होगा। फिर पांचवें नंबर क्वेश्चन में आपको दे रखा है, यहाँ पर भी आपको डेरिवेशन ही करना है, दे रखा है वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य का सूत्र, ये आपको डेरिवेशन होता है, उसको आपको प्रूफ करना पड़ेगा, डब्ल्यू बराबर आता है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है पृथक गोलीय चालक को अगर हम आपको बताएं तो ये भी कार्य यहाँ पर देखिए ऊर्जा हानि का व्यंजक ही है, इसको प्रूफ करना है, पूरा यहाँ पर डेरिवेशन है ये। उसके बाद सातवां क्वेश्चन भी यहाँ पर डेरिवेशन दे रखा है, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता आपको निकालनी पड़ेगी और बताना है आपको कि धारिता को किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, तो हमने आपको बता चुके हैं कि किस तरीके से आप बढ़ा सकते हैं। क्षेत्रफल को बढ़ाकर और उसमें परावृत्त पदार्थ रखकर और बीच की दूरी को कम करके हम इसकी धारिता को बढ़ा सकते हैं। आठवां क्वेश्चन भी यहाँ पर आपको पहले बात धारिता को परिभाषित करना पड़ेगा, यानी कि धारिता की डेफिनेशन लिखनी पड़ेगी। फिर बताना होगा आपको कि एक फैरेड धारिता से आप क्या समझते हैं, और फिर समांतर प्लेट संधारित्र का फिर से आपको यहाँ पर व्यंजक यानी कि डेरिवेशन करना होगा। उसके बाद नौ नंबर क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल दे रखा है। इस तरीके के न्यूमेरिकल देखिए जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। बच्चा इस चित्र को देखेगा और बहुत ज़्यादा घबरा जाता है, समझता है बहुत ज़्यादा ये कठिन होते हैं, लेकिन एक्चुअली ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा सरल होते हैं। बस समझने की देरी है कि आपको समझना है कि किस तरीके से इन सवालों को सॉल्व करेंगे। जितने भी क्वेश्चन हमने आपको बताए हैं यहीं तक है। ये सारे question very most mostimportant है। आप इस पेपर को अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लीजिए। दूसरा चैप्टर भी आपका पूरी तरीके से अच्छे तरीके से आपका प्रिपेयर हो जाएगा। अगर आपको इस जितने भी हमने आपको क्वेश्चन बताए हैं इसमें कोई भी आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, कोई भी न्यूमेरिकल आपको नहीं आ रहा है, तो आप हमको कमेंट में क्वेश्चन नंबर लिख के भेज सकते हैं। हम आपको उसकी अलग से वीडियो बनाकर दे देंगे, आपको समझा, आपको अच्छी तरीके से समझा देंगे किस तरीके से इस न्यूमेरिकल को या इस क्वेश्चन को किस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। आज के लिए बस इतना काफ़ी है। आने वाले टाइम में आपको इस तरीके के सभी चैप्टर्स मिलने वाले हैं, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिला, मिलने वाले हैं। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसी क्लास के साथ। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसी क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय।